Welcome students on E-English Learning. देखिए, हम पहले वाली वीडियो में तीन फिगर ऑफ स्पीचेस पढ़ चुके हैं। आज हम next three figure of speech पढ़ेंगे। फर्स्ट है देखिए Alliteration, ठीक है, second Assonance and third one is Rhyme और Rhyme स्कीम, ठीक है। ये तीनों के बारे में हम देखेंगे। First alliteration. What is alliteration? Alliteration क्या होता है? देखिए, Alliteration को हिंदी में हम बोलेंगे अनुप्रास अलंकार। The repetition of usually initial consonant sounds, मतलब किसी लाइन में, किसी शब्द में लगातार व्यंजन ध्वनि की क्या होना, रिपीटिशन होना। शुरुआती जो लेटर है, अक्षर है, उसमें व्यंजन ध्वनि की रिपीटिशन होना। In two और मोर नेबरिंग वर्ड्स, मतलब पास पास के, अ, दो या दो से अधिक शब्दों में एक लगातार क्या होना, व्यंजन ध्वनि का रिपीटिशन होना। अब देखिए, मैंने यहाँ पे बोला है कि यहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड्स है, कॉन्सोनेंट नहीं है, केवल कॉन्सोनेंट साउंड्स है, ठीक है। हमें ध्वनि से मतलब है, हमें साउंड से मतलब है, ओके। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, एक जैसे कॉन्सोनेंट्स जो होते हैं वो अलग-अलग ध्वनि दे देते हैं, या फिर अलग-अलग कॉन्सोनेंट्स जो है वो एक जैसी ध्वनि दे देते हैं। जैसे एग्जाम्पल्स के थ्रू हम इसे समझेंगे। Alliteration, you will never put a bit better bit of butter on your knife. अब देखिए, बेटर बिट ऑफ बटर, तो बै का क्या हो रहा है यहाँ पे, रिपीटिशन हो रहा है। कौन सी व्यंजन ध्वनि का? बै साउंड का, बै व्यंजन ध्वनि का। I saw Susie sitting in a shoe shine shop. अब देखिए, आई सॉ सूसी सिटिंग, तो सॉ सूसी सिटिंग, यहाँ तो कौन सी ध्वनि हो गई? स, ठीक है। व्यंजन ध्वनि देखनी है हमें, लेटर नहीं देखना है, हमें साउंड देखना है, okay. In a shoe shine shop, और यहाँ कौन सी रिपीटिशन हो गया? श, ठीक है, श, शू शाइन शॉप, ठीक है। Where she sits she shines. अब शी शाइन्स में क्या है, दोबारा Alliteration है, and she shines she sits, तो ये देखिए इन तीनों में क्या है, Alliteration है, क्योंकि श का साउंड आ रहा है, ओके। तो इस तरीके से क्या होता है, शुरुआती जो लेटर्स है वो किसका व्यंजन, एक जैसी व्यंजन ध्वनि का रिपीटिशन होता है, ओके। अब देखिए, कभी-कभी क्या होता है, अलग-अलग कॉन्सोनेंट्स आकर भी एक जैसा साउंड दे देते हैं। कैसे? देखिए, फनी फोटोज, अब यहाँ पे एफ से स्टार्ट हो रहा है, ये, ये पी एच, पी से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन साउंड किसका दे रहा है ये?
फ, फ व्यंजन का साउंड दे रहा है एक जैसा, तो ये क्या हो गया, यहाँ पे भी Alliteration हो गया। C can sometimes sound like S. अब जैसे सेसी सेलिब्रिटीज, यहाँ पे सी है जो स का साउंड दे रहा है, जैसे sassy celebrities. Okay, C can sound like K. अब सी के का भी साउंड दे सकता है, जैसे किटी कैट, क क, किटी कैट। ओके, तो इस तरीके से हमको साउंड से मतलब है, ठीक है, हमें साउंड से मतलब है, केवल लेटर से नहीं। तो ये हो गया Alliteration. ओके, अब देखिए, अब देखेंगे हम next figure of speech, that is assonance. Okay, assonance में क्या होता है, देखिए, repetition of vowel sounds within neighbouring words. उसमें तो कॉन्सोनेंट साउंड्स था, इसमें क्या है, वॉल साउंड का रिपीटेशन, मतलब स्वर, स्वर की ध्वनि का रिपीटेशन। ठीक है, स्वरों की ध्वनि का रिपीटेशन कैसे होता है, एग्जाम्पल्स के थ्रू हम समझेंगे। Fleet feet sweep by sleeping streets. अब देखिए ई ध्वनि, ई ध्वनि आ रही है, बड़ी ई की मात्रा, तो ई की ध्वनि आ रही है लगातार, कंटिन्यूअसली जो है ई की ध्वनि आ रही है पूरे लाइन में। Pens, sorry, beans means heens, तो ये क्या हो गया, Assonance हो गया। He gave a nod to the officer with the pocket. ठीक है, ओ, ओ का क्या आ रहा है, वॉल साउंड आ रहा है, स्वर की ध्वनि का रिपीटेशन हो रहा है, तो यहाँ पे क्या है, Assonance है। ठीक है, तो Alliteration हो गया, कॉन्सोनेंट साउंड का रिपीटेशन होना इनिशियल लेटर्स में, ठीक है, इनिशियल वर्ड, वर्ड्स में, मतलब इनिशियल लेटर्स में, और Assonance हो गया वॉल साउंड का रिपीटेशन होना। I hope आपको दोनों में डिफरेंस भी समझ में आ।
देखिए नेक्स्ट फिगर ऑफ स्पीच है Rhyme स्कीम या Rhyme, जिसे हम हिंदी में तुकबंदी या लय बोलते हैं। और क्या होता है अब देखिए, ये rhyme scheme is a pattern of sounds at the end of a line और अ स्टेंजा। मतलब लाइन के अंत में, स्टेंजा के अंत में क्या होता है, एक जैसी ध्वनि का रिपीटिशन होता है, एक जैसी ध्वनि हम देखेंगे। एग्जाम्पल्स के थ्रू हमें बहुत अच्छे से समझ में आएगा। देखिए हम Rhyme स्कीम किस तरीके से लिखते हैं या ढूंढते हैं किसी भी पोयम की। देखिए अब हम ये जब लाइन पढ़ेंगे तो इसके हम एंड वाले वर्ड्स पे ध्यान देंगे। देखिए एंड वाले वर्ड्स जैसे day, way, air, hair, toes, nose, skies, eyes. ठीक है, अब देखिए एक जैसा साउंड लग रहा है। ठीक है, जैसे डे है, इसका साउंड मैच खा रहा है वे से। ठीक है, डे वे, तो हमने इन्हें क्या कर दिया, एक जैसा नेम दे दिया, जैसे ए ए।
अब एयर हेयर ये एक जैसा साउंड है, लेकिन डे वे से अलग है, तो हमने इसको अलग नाम दे दिया बी बी। टोज नोज ये एक जैसे साउंड है, लेकिन दोनों ऊपर वालों से क्या है, बिल्कुल अलग है, तो हमने इसे अलग नाम दे दिया सी सी। मतलब एक जैसे साउंड का एक जैसा नेम रख दिया। स्काईज आईज ये बिल्कुल अलग साउंड है, तो हमने इसको दे दिया डी एंड डी। ओके, तो इस तरीके से इस पोएम की Rhyme स्कीम क्या हो गई, A A B B C C D D. Okay, इसी तरीके से नेक्स्ट देखिए, twinkle twinkle little star how I wonder what you are. Star are, तो इसे एक जैसा नेम दे दिया हमने क्योंकि एक जैसा साउंड आ रहा है। हम देखेंगे लाइन के अंत में जो वर्ड्स हैं उनको देखेंगे केवल। स्टार आर, तो ए ए, हाई स्काई, तो एक जैसा साउंड है, इसके लिए हमने दे दिया बी बी, तो ए ए बी बी इसकी Rhyme स्कीम हो गई। इसी तरीके से नेक्स्ट पोएम देखिए, the people along the sand all turn and look one way. अब जरूरी नहीं है कि कंटिन्यूअसली, मतलब कंटिन्यू में, कंटिन्यू लाइन में ही साउंड एक जैसा आए, लाइन छोड़ के भी आ सकता है। जैसे सैंड किससे मैच खा रहा है इसका साउंड, लैंड, तो एक जैसा इसको नाम दे दिया ए ए। वे डे, इन दोनों का साउंड मैच खा रहा है तो इसको दे दिया बी बी। तो इसकी Rhyme स्कीम क्या हुई, ए बी ए बी। ठीक है, तो Rhyme स्कीम जो है आई होप आपको समझ में आई है। Rhyme स्कीम जो है पोएम में म्यूजिकल इफेक्ट क्रिएट करने के लिए दी जाती है, मतलब जो लय है, तुकबंदी है, वो म्यूजिकल इफेक्ट क्रिएट करने के लिए डाली जाती है। आप देखेंगे जो गाने होते हैं उनमें भी इस तरह की लय तुकबंदी जो है वो दी जाती है। Thank you so much. Like and subscribe our E-English Learning channel. Thank you.